भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता RP सिंह से बातचीत की है हमारे असिस्टेंट एडिटर ललित नारायण कांडपाल ने और सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
झारखंड को लेकर जो शुरुआती रुझान कहें या स्थितियां निकलकर सामने आ रही हैं, उसमें NDA को क्लियर बहुमत मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं सरदार RP सिंह, आप भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। RP सिंह जी, जिस तरह की स्थितियां आपको नजर आ रही हैं, अभी सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई। क्या देख रहे हैं आप, क्या मानकर चल रहे हैं, क्या किस मुद्दे का ये सबसे बड़ा असर है?
लोगों के मन में डबल इंजन की सरकार है, वह चाहते हैं कि केंद्र की सरकार का लाभ उनके यहाँ राज्य में मिले, इसलिए दोनों राज्यों में हमको भरपूर आशीर्वाद मिल रहा है। महाराष्ट्र के अंदर जो हमारी स्कीम्स थी वो कामयाब रही, महा लाड़की जो लाड़की स्कीम थी हमारी वो कामयाब रही, लाड़की बहन स्कीम, और उसके चलते हुए लोगों ने भरपूर बेटी बेटियों और बहनों ने, माताओं ने खूब आशीर्वाद दिया है। और इसी प्रकार झारखंड के अंदर जिस प्रकार की भ्रष्टाचार का मामला था, जिस प्रकार भ्रष्टाचारी सरकार थी और जिस प्रकार से वहां पर ग्रेजुअली ट्राइबल्स पर वहां पर असर हो रहा था, वहां पर ट्राइबल पॉपुलेशन कम हो रही थी, जिस प्रकार से वहां जो इन्फिल्ट्रेटर्स थे उनके चलते हुए ट्राइबल पॉपुलेशन पर असर हो रहा था, उसका भी एक मैसेज है। और घुसपैठियों का और भ्रष्टाचार का मिलकर जो असर है उसका नतीजा है कि वहां पर हम सरकार बना रहे हैं और महाराष्ट्र के अंदर लोग कॉन्टिन्यूटी चाहते हैं।
झारखंड में आपने कुछ इश्यूज उठाए थे कि घुसपैठिए वहां पर मुद्दे में घुसपैठिए का मुद्दा आपने एक बड़ा मुद्दा उठाया था। वहीं दूसरी ओर महाराष्ट्र में हमने देखा कि योगी आदित्यनाथ लगातार बटेंगे तो कटेंगे, क्या इस नारे का भी असर हुआ है?
देखिए, बटेंगे कटेंगे तो असर है ही है, क्योंकि अगर देश एक साथ रहेगा तो बढ़ेगा, और एक है तो सेफ का सेफ है का भी असर है, क्योंकि अगर हम एक हैं तभी हम सेफ हैं। तो ये जो नारा है इसका असर तो है ही है। और जमीन पर लोगों को समझ में आने लगा कि ये जो बाकी पार्टियां हैं वो जातियों में बांटकर, धर्म के नाम पर बांटकर वोट लेना चाहती हैं, और अगर देश को आगे लेकर जाना है तो हमको एक साथ रहना पड़ेगा।
तो इस क्या लग रहा है आपको अभी फिलहाल नंबर हम देख रहे हैं कि तकरीबन आप 100 पार करते हुए दिखाई दे रहे हैं महाराष्ट्र में, और उसी तरह से 50 पार करते हुए दिखाई दे रहे हैं आपका उसमें तकरीबन उसमें कहां तक जाने की उम्मीद है, कितना नंबर तक आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं?
देखिए, आपके पास नंबर थोड़ा डिलेड है, मेरे पास जो नंबर 160 हम लोग पार कर चुके हैं महाराष्ट्र के अंदर, और झारखंड के अंदर हम लोग को 50 से लेकर इक्यावन सीटें हम लोग वहां पर लेकर आएंगे।
50 से लेकर इक्यावन तक। चलिए, अपनी बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो सरदार RP सिंह बता रहे हैं कि जो मुद्दे उन लोगों ने उठाए थे इस बार झारखंड चुनाव में हो या फिर दूसरी जगह हो, वहां पर उनको उन मुद्दों पर जीत मिलती हुई दिखाई दे रही है। कैमरा पर्सन पवन शर्मा के साथ ललित नारायण कांडपाल, टोटल न्यूज, दिल्ली।